नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम करने वाले हैं क्लास टेंथ का exercise 4.3 question number six. Question आपकी स्क्रीन पर दिया गया है। The diagonal of a rectangular field is 60 metre more than the shorter side. यानी डायगोनल है, एक रेक्टेंगुलर फील्ड है जिसका जो डायगोनल है वो उसकी शॉर्टर साइड से 60 मीटर ज़्यादा है। If the longer side is 30 metre more than shorter side then find the sides of the field. अगर वो बोल रहे हैं कि लॉन्गर साइड जो है, लॉन्गेस्ट साइड यानी रेक्टेंगुलर फील्ड की जो लॉन्गेस्ट साइड है अगर वो 30 मीटर ज़्यादा है शॉर्टर साइड से, तो बताइए उसकी उनकी साइड्स क्या है, उस रेक्टेंगुलर फील्ड की साइड क्या है। सबसे पहले उसका फिगर जान लेते हैं। फिगर क्या होगा, एक फिगर बना के देख लेते हैं। एक रेक्टेंगुलर फील्ड है जिसमें एक डायगोनल है, तो शॉर्टर साइड को हम मानते हैं एक्स, ठीक है। तो ये जो लॉन्गर साइड है वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी एक्स प्लस थर्टी, क्योंकि हमें दिया गया है if the longer side is thirty metre more than the shorter side, और जो डायगोनल है वो हो जाएगा हमारा सिक्सटी मीटर ज़्यादा शॉर्टर साइड से, वो हो जाएगा हमारा एक्स प्लस सिक्सटी, ठीक है, क्योंकि हमें दिया गया था diagonal of a rectangular field is sixty metre more than the shorter side. तो ये जो है हमारा फिगर है, इसी की मदद से हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को। सबसे पहले हम एक काम करते हैं, लेट कर लेते हैं, let the shorter side, let the shorter side be x, then then जो हमारी लॉन्गर साइड है वो हो जाएगी longer side be x plus thirty metre, और जो हमारा डायगोनल है वो हो जाएगा एक्स प्लस सिक्सटी मीटर। तो ये हमारा जो है कंपोजिशन हो जाएगी। अब हमें एक और चीज़ देखनी है कि जो रेक्टेंगुलर रहता है, रेक्टेंगल रहता है तो उसमें क्या रहता है, हर एक एंगल 90 डिग्री रहता है। इसका मतलब ये जो है ये एक ट्रायंगल है, ये भी एक ट्रायंगल है, मतलब ये राइट एंगल ट्रायंगल है और इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगेगी, और ये हाइपोटेनस है, ये परपेंडिकुलर है और ये बेस है। ओके, तो इसमें हम क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम से इसे सॉल्व करेंगे। तो जैसा कि पाइथागोरस थ्योरम है, by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem A square plus B square is equals to C square. कहने का मतलब ये है कि hypotenuse is equals to बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, यानी बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का square is equals to hypotenuse square. ये पाइथागोरस थ्योरम कहती है। इस प्रकार से जो मैंने लिखा हुआ है A square plus B square plus C square, तो मेरी बात आप शायद समझ रहे होंगे कि जो बेस है उसका स्क्वायर और परपेंडिकुलर का स्क्वायर, उसको अगर सम करते हैं तो हमारी जो आता है हाइपोटेनस का स्क्वायर आता है। तो हम एक काम करेंगे, जो है ए की जगह हम लिख देंगे वहाँ पर एक्स स्क्वायर और बी की जगह लिखेंगे हम एक्स प्लस थर्टी का whole square is equals to C की जगह लिखेंगे, हाइपोटेनस की जगह लिखेंगे एक्स प्लस सिक्सटी का होल स्क्वायर, क्योंकि वो हाइपोटेनस हमारी यही है। तो हम हम इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, कैसे करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस इसको जो है हमें पता है कि ये क्या है, ये है हमारा x square plus nine hundred plus sixty x is equals to, ये मैंने दोस्तों ये, ये इस आइडेंटिटी से ली है, आइडेंटिटी ये आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ी होगी, A square plus B square plus two A B, शायद आपने ये नाइन्थ क्लास में पढ़ी होगी, मैं उम्मीद करता हूँ। और ये इसी, इसी, इसी आइडेंटिटी की मदद से, इसी आइडेंटिटी की मदद से हम इसको भी सॉल्व करेंगे। कैसे करेंगे, x square plus thirty six hundred plus two A B, two A B यानी वन ट्वेंटी एक्स। तो अब इसको हम और फर्दर सॉल्व करेंगे, कैसे करेंगे, ये जो है एक्स स्क्वायर हमारा प्लस हो जाएगा, ये जो है एक्स स्क्वायर हमारे दोनों प्लस हो जाएंगे, वो हो जाएगा two x square plus nine hundred plus sixty x. अब इस साइड और सॉल्व करेंगे, इस साइड सॉल्व करने के लिए कुछ है नहीं तो हम ऐसे ही लिख देंगे वन ट्वेंटी एक्स। अब जो है इसको फर्दर और सॉल्व करेंगे, कैसे करेंगे, ये जो है एक्स स्क्वायर हम इसको एक काम करेंगे कि एल एच एस में लेके आएंगे तो वो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, वो हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर, इसको माइनस करेंगे तो। और ये जो ये है वन ट्वेंटी एक्स और ये सिक्सटी एक्स है, दोनों एक ही हैं, तो इसको हम एक काम करेंगे वन ट्वेंटी एक्स को हम इस साइड लेके आएंगे एल एच एस में, तो वो हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी एक्स, तो वो हो जाएगा माइनस सिक्सटी एक्स, ठीक है। अब ये जो है नाइन हंड्रेड और थर्टी सिक्स हंड्रेड, अब यही दोनों बचे हुए हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, थर्टी सिक्स हंड्रेड को इस साइड एल एच एस में लेके आएंगे तो वो हो जाएगा हमारा minus three thirty six hundred का, ठीक है, क्योंकि प्लस है वहाँ पे, तो यहाँ पे आके हो जाएगा माइनस का। तो हम क्या करेंगे माइनस ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, क्योंकि जो माइनस करने पे इतना ही आएगा। अब क्या करेंगे, ये हमारी जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन चुकी है, इसका इस्तेमाल करके हम जो है एक्स की वैल्यू निकालेंगे। तो चलिए देखते हैं, by splitting the middle term की मदद से हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं बड़ी आसानी तरीके से, by splitting the middle term.
By the spreading the middle term, middle term x square, x square minus M, हमें कोई दो नंबर ऐसे चाहिए जिनका सम सिक्सटी सिक्सटी एक्स हो और जिनका अगर हम प्रोडक्ट निकालें तो वो हो जाएगा ट्वेंटी सेवन हंड्रेड। तो मैंने दो नंबर पहले से ही निकाल रखे थे जिनका नाम था ये, अ, minus ninety x plus thirty x minus twenty seven hundred. तो ये जो हमारे जो दो नंबर हैं इनका यूज़ करके हम निकाल सकते हैं बड़े आराम से। तो इसको कॉमन लेंगे, एक्स को कॉमन लेंगे तो वो हो जाएगा हमारा x minus ninety plus thirty, common लेंगे थर्टी तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स माइनस नाइन्टी। अब जो है हमारी वैल्यूज़ आएंगी एक्स प्लस थर्टी जो है रूट आएंगे, मतलब कहने का मतलब यही है फैक्टर्स, और ये हो जाएगा हमारा। तो एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है, एक्स की वैल्यू हो सकती है एक तो नाइन्टी और दूसरा माइनस थर्टी। तो अब वो हमारे ऊपर है कि हम कौन सी लें, तो वो हम अपनी, अपनी सिचुएशन के हिसाब से, कंडीशन हमें जो, अ, क्वेश्चन में दी गई है उसकी हिसाब से ही हम साइड का इस्तेमाल करेंगे। तो जैसा कि हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि हमें साइड फाइंड करनी है, साइड कभी भी माइनस में नहीं जाएगी, इसका बेहद खास ध्यान रखें कि साइड जो है माइनस में कभी नहीं जाएगी। इसका मतलब जो है एक्स की वैल्यू क्या होगी, नाइन्टी होगी, एक्स की वैल्यू नाइन्टी होगी और एक्स की वैल्यू नाइन्टी, इसका मतलब जो है शॉर्टर साइड हमने पहले ही मान लिया था, शॉर्टर साइड क्या माना था, let the shorter side be x, और एक्स की वैल्यू फाइंड हो चुकी है जिसका नाम है नाइन्टी मीटर। तो शॉर्टर साइड तो नाइन्टी मीटर है, तो हमें बताना था find the sides of the field. तो अब हमारी लॉन्गेस्ट साइड क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी एक्स प्लस थर्टी, जैसा कि हमें दिया गया था। तो जो एक्स प्लस थर्टी हमें दिया गया था, है ना, एक्स प्लस थर्टी दिया गया था लॉन्गर साइड के लिए, तो एक्स की वैल्यू हमें फाइंड है नाइन्टी, तो नाइन्टी रख देंगे हम एक्स की जगह और प्लस थर्टी कर देंगे, तो वो हो जाएगी हमारी वन ट्वेंटी मीटर। तो हमारी जो लॉन्गेस्ट साइड है वो निकल के आएगी वन ट्वेंटी मीटर वाली, ठीक है। तो दोस्तों धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए। ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब भी करिए।